पर इसको जानकर काफी लोग ज़्यादा गुस्सा हैं ऐसा क्यों ये भी मैं आपको बताऊंगा उसी के साथ बात करूंगा कुछ एस्ट अपडेट के बारे में तो गाइस बीटी को पूरा देखेंगा अपडेट बहुत ही ज़्यादा कमाल के है तो सबसे पहले बात करते हैं पावर ओफ गल्स के बारे में Resident Evil से रिलेटिव Resident Evil का आपने मुवी देखी होगी गेम भी खेले होगी और प्रिवियसली मैंने Resident Evil 2 का एंडिंग कराए जो कि फौत ही कमाल का गेम था और ये रीमिक वर्जिन है जो कि आपको खेलना चाहिए अगर आप Resident Evil के फैंस हो अपडेट ही है कि Resident Evil की ओफिशली एक TV सीरीज बन नहीं है जो कि काम कर रहा है प्रोडेक्शन पर काम कर रहा है Netflix नेट्फिक्स ने ओफिशली अनॉंस कर दिया कि Resident Evil की ओफिशली एक TV सीरीज बनाएगा और वो सारे करेक्टर को उसमें इंपॉर्टन है पर मैं ये ही चाहता हूं कि इस TV सीरीज में सिपो इक ही क्रेक्टर पे फोकॉस करें वह है लिएट्व कैनेडी क्रेंअ ये लिए लिएट्व केनेडी को रही है तो recognizable जोगि मैं आपको प्रीविस्ली बता चुका हम Cassie and Door की TV Series की shooting होने वाली है वो इसी साल नौमर के महीने से होने वाली है जी हाँ, अब shooting जितनी जल्दी होगी वो जितनी जल्दी हमें update पता चलेंगे अब बात करते हैं ने अश्र अपडेट के बारे में The Internals के update logo कर दिया गया है जो की बहुत ही कमाल का लग रहा है और आप गूगल पे जाके सर्च मारी है Internals का logo तो आप वो updated logo दिख जाएगा जो की font में काफी साथा changes करा है अब Marvel को जब भी कोई ऐसी activity करता है तो इसका मल लब कुछ नया होने वाला है यानि की trailer आने वाला है अब बात करते हैं जसी लिग की releasing date के बारे में जो कि HBO Max पर next year 5 September को release होगी अब ये एक rumor है कोई officially confirm नहीं है और मुझे नहीं लगता कि next year 5 September को जसी लिग इतना late release होगी आपको क्या लगता है? कमेंट शेक्स में ज़रूर बताना और इसको जान कर लोग काफी ज़रूर गुस्सा एक तो इतना late release कर रहा है और ये अच्छी बात नहीं है उसी के साथ open मैं बिलकुल एक नई set footage देखने को मिली है Batmobile की जो कि बहुत ज़रूर अच्छी लग रही है Ocean Master confirm हो चुके Aquaman 2 में जो की Patrick Wilson character play करते है और उन्होंने खुदी confirm करा है कि वो Aquaman 2 में written होंगे Commander Cody confirm हो चुके Owe Man TV series में जो की Star Wars की एक upcoming TV series है वसी के साथ D.N. Johnson ने confirm कर दिया है कि Hawk Girl भी आपको Black Adam movie में देखने को मिलेंगी जो कि बहुती कमाल की character है और देन आपको ये Wonder Woman में भी देखने को मिलेंगी Noah, Cantino उन्होंने confirm कर दिया है कि वो Adam Shmesser का character प्ले कर रहे है पर वो upcoming DC की universe में मूवी में भी देखने को मिल सकते है जी हाँ उसी के साथ The Last Dragon का first look लॉंच कर देगा है जो की बहुती कमाल की upcoming animation movie है और देन The Expendable के बाद अब ये शायद मेरी फेवरेट मूवी होगी क्योंकि पहुती कमाल की अपडेट्स आ रहे है उसी के साथ अगला अपडेट है टीवी सीरीज से रिलेटिव तो बैटमेन की जो गौतम टीवी सीरीज है कि जब बैटमेन नहीं था तो गौतम सीटी की क्या हाला थी तो ये टीवी सीरीज देखना इंपोर्टन है जो कि H.P. Max पर रिलीज होगी अब बात करते हैं डून के ट्रिलर के अपडेट के बारे में और मैं चाहता हूँ कि एक उफिशली पोस्टर रिलीज करा जाए जिसमें कि सभी करेक्टर की कॉस्ट्म अची तरीक से दिखाए जाए सजैम का भी एक उफिशली पोस्टर लॉंच करा गया था टीसी फैंडम में पर इसका ऑफिशली एक्शली लुक लॉंच करा जैरी ने और उसी के साथ निव मुटेंट्स इस तरीके से दिखा ही जा रही है यूएसो में और नियॉक में और देन इंडिया में ऐसा क्यों नहीं कुछ होता मुझे आस तक यह समझ में नहीं आया पर मैं भी चाहता हूँ कि इंडिया में कोई मुवी इस तरीके से लगे जिससे कि सब अपने कार में बैठकर देख पाएं ये मुवी तो गाइस ये थे वो काफी सारे खमाल के अपडेट अब मेरी तबियत काफी जादा खरापती तो मजबूरी में रिकॉर्डिंग करनी पड़ी क्योंकि अपडेट काफी जादा डेले हो रही थे और देन वीडियो नहीं आपारी थे टैम्टे और देन कल की खवर सुनके तो सभी के होशी ओड़ गए और देन सभी मावल फैंस काफी जादा गम में डूब गए थे मेरको तो काफी जादा धुकुआ ब्लैक पैंथर की न्यूस के लिए तो गाइस आज के लिए बसित नहीं अगर आपको ये वीडियो पसंद आता लाइक ज़रूर करना और देन वीडियो में कोई भी अपडेट पसंद आए तो कमेंट शेक्स में ज़रूर बताना और देन कुछ भी समझ में ना है तो भी मुझे पूछ लीजेगा क्योंकि आज की रिकोर्डिंग ज़्यादा अच्छी नहीं हो पाई तो गाइस आज के लिए बसित नहीं थैंक यूपर वाजिंग दिस वीडियो बाई